Class ninth NCERT chapter number two economy. सबसे पहले हमने देखा कि एक देश की पॉपुलेशन को वहाँ एज ए रिसोर्स इस्तेमाल करने के लिए, एज ए एसेट बनाने के लिए, इस देश की इकोनॉमी में फ़ायदा पहुँचाने के लिए, उस देश के फ़ायदा पहुँचाने के लिए किस किस चीज़ों की ज़रूरत है। फर्स्ट में हमने देखा एक एजुकेशन की ज़रूरत है। सेकंड हम देख रहे हैं हेल्थ, क्योंकि हेल्थ भी एजुकेशन के साथ ज़रूरी है, क्योंकि अगर हेल्थ नहीं रहेगी तो वो उस एजुकेशन का जो यूटिलाइजेशन है वो हंड्रेड परसेंट नहीं कर पाएगा और वो आउटपुट उसका मैक्सिमम नहीं रहेगा किसी भी पर्सन का। तो आगे देखते हैं हेल्थ को। तो यहाँ पर लिखा गया है कि क्या हेल्थ सबसे ज़्यादा ज़रूरी है, एजुकेशन के साथ साथ हेल्थ, एक अच्छी हेल्थ होना भी ज़रूरी है। हेल्थ एक इंडिस्पेंसेबल है, इस इंडिस्पेंसेबल मतलब अति आवश्यक, बहुत ज़्यादा ज़रूरी, उसके बिना काम नहीं चलेगा। और किसी भी कंट्री को उसके जो पॉपुलेशन है उसको अच्छा करने के लिए, उसको एक एसेट बनाने के लिए हेल्थ की बहुत ज़रूरत है। तो अब सवाल ये उठता है क्या हम इंडिया में ऐसा कर रहे हैं? तो हाँ, हम इंडिया में ऐसा कर रहे हैं। हमारी जो नेशनल पॉलिसी है, इस पैराग्राफ में अगर पढ़ेंगे, our national policy to aims to improve at improving the accessibility of health care, family welfare and nutritional service with a special focus on under under privileged segment of the population. यहाँ पे अंडर प्रिविलेज्ड का मतलब होगा ऐसे पर्सन जो उनके पास वो एडवांटेज ना हो जो दूसरों के पास हो, वो रिसोर्स ना हो जो दूसरे के पास हो, एक प्राइवेट हॉस्पिटल में वो इलाज ना करा पाए, अच्छी जगह वो शिक्षा हासिल ना कर पाए, दबे लोग जो होते हैं उन्हें अंडर प्रिविलेज्ड कहा जाता है। अब हमारी नेशनल पॉलिसी भी है कि हम इम्प्रूव करने की कोशिश कर रहे हैं हेल्थ केयर की फैसिलिटी को, ताकि हम अपनी पॉपुलेशन को एक अच्छा, एक क्वालिटी डेवलप कर पाएँ। अब यहाँ पे लिखा हुआ है जो हमने जितने भी स्टेप्स लिए हैं इंडियन गवर्नमेंट ने, वो एक पॉजिटिव अपना साइड दिखा रही हैं, जिससे क्या हुआ है कि infant mortality rate, infant mortality rate, rate क्या होता है, सबसे पहले ये देखना ज़रूरी है। इन्फेंट मोर्टेलिटी रेट होता है नए पैदा होने वाले बच्चे, जो नवजात बच्चे हैं, पर हज़ार बच्चों में कितने बच्चे, उसके कितने बच्चे की डेथ हो रही है। पहले जब 1951 के आसपास एक सौ सैंतालीस बच्चे पर हज़ार बच्चों में से नए पैदा होने वाले मर जाया करते थे, इन्फेक्शन से मरते थे या फिर किसी और चीज़ों से मरते थे। अ, अ, अगर न्यूट्रिशन उन्हें अच्छा सा नहीं मिला तो मर जाते थे, प्री मैच्योर हो जाते तो मर जाते थे। लेकिन जो गवर्नमेंट ने एक प्रयास किया है, अब वो जो रेट है बस 37 पे आ गया है 2015 पे। अब 37 बच्चे जो हैं हज़ार में से मरते हैं, जो कि एक इंक्रीजिंग, जो डिक्रीज़ हो रहा है, जो कि एक अच्छा साइन है कि अब कम बच्चे पहले की तुलना में मर रहे हैं। और सेकंड हमको जिसमें फ़ायदा हुआ है वो है crude birth rate. Crude birth rate क्या होता है कि आ, कितने बच्चे पैदा हो रहे हैं पर हज़ार लोगों में। तो पहले 20, अब पहले जितना भी बढ़ा हुआ था अब वो 20.8 पे आ गया है, मतलब पॉपुलेशन भी हमारी ज़्यादा नहीं बढ़नी चाहिए। अब 20.8 है क्रूड रेट पर हज़ार लोगों में, 20.8 चिल्ड्रंस अभी इस वक्त हो रहे हैं, पैदा हो रहे हैं। जो डेथ रेट है, डेथ रेट है वो भी 6.5 हो गया है। 1951 में कितना था ये तो यहाँ पे नहीं दिया हुआ है, लेकिन अभी 6.5 हो गया है। एज्यूम कर लीजिए 1955, 1951 में काफ़ी ज़्यादा होगा, उस समय तो काफ़ी बीमारियाँ भी बहुत फैलती थी। तो हमारा जो देश है वो भी बहुत कोशिश कर रहा है कि इस, इस जो हमारी पॉपुलेशन है उसे अच्छा एजुकेशन दे, अच्छे हेल्थ केयर दें और उन्हें एक एसेट के रूप में इस्तेमाल करें। अब चलते हैं नेक्स्ट पेज में। तो ये एक, एक टेबल दिया हुआ है जिसमें किस तरह से जो डिस्पेंसरीज, हॉस्पिटल बेड जो हैं वो कैसे ग्रो कर रहे हैं तेरह, चौदह में, पंद्रह में, तो इससे एक बार पढ़ लेना। अब नीचे यहाँ देखते हैं और ये भी दिखाया गया है कि कुछ राज्य ऐसे हैं, कुछ स्टेट्स ऐसे हैं जहाँ पर बहुत अच्छी हेल्थ फैसिलिटीज़ हैं। जिस तरह से हम आंध्र प्रदेश को ले सकते हैं, कर्नाटका में ले सकते हैं, वहाँ मेडिकल कॉलेज हैं, और तमिलनाडु, महाराष्ट्र, लेकिन काफ़ी जो ऐसे स्टेट हैं जो गरीब हैं, जो बिहार हो गया और, और यूपी के कुछ इलाके हैं, वहाँ पर काफ़ी मेडिकल फैसिलिटी का काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे अभाव है, कहना चाहिए काफ़ी ज़्यादा वहाँ पे कम है। अब ये बात हुई हेल्थ की। अब बात करते हैं अनएम्प्लॉयमेंट की। अनएम्प्लॉयमेंट एक समस्या है एसेट के ऊपर। अब अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है कि अगर मेरे घर में मेरी मम्मी है, सपोज़ वो किसी तरह की जॉब नहीं कर रही, मेरे घर पे काम कर रही हैं, तो क्या वो अनएम्प्लॉयड है? वो अनएम्प्लॉयड, अनएम्प्लॉयड नहीं है। अनएम्प्लॉयमेंट उसे कहा जाता है जो willing to work. Unemployment is said to exist when people, people who are willing to work, willing to work बहुत ज़रूरी है। अगर उसे काम करने की इच्छा है बावजूद उसे किसी भी तरह का काम नहीं मिल रहा है और उसको कोई किसी तरह के वेज नहीं मिल पा रहे हैं जॉब में, वो एक अनएम्प्लॉयड इंसान कहा जाएगा। और अब ये देखा जाएगा नेक्स्ट पेज में कि अनएम्प्लॉयमेंट की एज क्या होती है। क्या एक पैंसठ साल के जो अंकल जी हैं वो कह रहे हैं कि हमें, मुझे नौकरी करना है लेकिन मुझे नहीं मिल रही, मैं बेरोजगार हूँ, मैं अनएम्प्लॉयड हूँ? नहीं, ऐसा नहीं है। एक लिमिट होती है पंद्रह साल से लेकर फिफ्टी नाइन तक अगर आप काम करने के लायक हैं, स्वस्थ हैं और बावजूद आप कैपेबल होने के बावजूद आपको किसी तरह का वेज नहीं मिल पा रहा है, किसी तरह की आपकी सूटेबल जॉब नहीं मिल पा रही, तो आप अनएम्प्लॉयड कहलाएंगे। पंद्रह से पहले फोर्टीन से जो नीचे के बच्चे होते हैं, फोर्टीन के आस शायद बराबर भी होते हैं और जो नीचे भी होते हैं, उन, उनको कहा जाता है कि आ, वो चाइल्ड लेबर के अंदर आते हैं, वो पूरी तरीके, तरीके से गैर कानूनी है, आ, जो है इलीगल है। पंद्रह से अठारह के जो बच्चे होते हैं उन्हें डेंजरस जॉब नहीं करा सकते, हाई रिस्क वाली फैक्ट्रीज में काम नहीं करा सकते, नॉर्मल वो काम कर सकते हैं। और 59 के ऊपर तो फिर एक सीनियर सिटीज़न वाली स्टेज आ जाती है। अब देखना पड़ेगा हमें कि अनएम्प्लॉयमेंट को हम कितनी, आ, कितने पार्ट्स में बांट सकते हैं। अनएम्प्लॉयड तीन टाइप की होती हैं। पहली होती है, सबसे पहले गांव में दो प्रकार की होती हैं। पहली होती है सीजनल और दूसरा होता है डिसगाइज्ड। अब समझते हैं सीजनल क्या होती है। सीजनल ये होती है, अगर मैं किसान हूँ, मेरे मेरे जो खेत है उसमें आ, सबसे अच्छी फसल होती है वो है चावल की, तो मैं चावल की फसल उसे बो दूँगा और फिर उसके बाद चावल मैं काट लूँगा। लेकिन बाकी सारा टाइम क्या होगा, मैंने तीन चार महीने में मैंने बस फसल बो के काट के बेच दिया, मेरे पास पैसा भी आ गया, लेकिन उसके बाद मैं बाकी का समय क्या कर रहा हूँ, मेरे पास कोई काम ही नहीं है। फिर मैं क्या करूँगा, चौराहे पे बैठ के पत्ते खेलूँगा, तम्बाकू रगड़ूँगा बैठ के। जैसे गाँव में यही होता है ना, इसे सीजनल एम्प्लॉयमेंट कहते हैं। सीजन बाय सीजन होती है, जैसे उन गर्मियों में अनएम्प्लॉयड हैं, सर्दियों में फिर अनएम्प्लॉयड हैं, बा-, बारिश हुई तो ठीक है चावल बो दिए। अब इस तरह की जो अनएम्प्लॉयमेंट होती है उसे सीजनल कहते हैं। अब एक और होती है डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट क्या होती है, जैसे कि मेरा खेत है, मेरा खेत है, मेरे परिवार का खेत है एक एकड़, एक एकड़ मेरे परिवार का खेत है, उसमें काम करने के लिए हमारे परिवार से चाहिए पाँच लोगों की ज़रूरत, लेकिन हमारे परिवार में आठ लोग रहते हैं, तो है तो ज़रूरत पाँच लोगों की ही, लेकिन जो बच्चे और तीन जो लोग एक्स्ट्रा हैं वो भी आके उसी खेत में काम कर रहे हैं, तो उनको अंदर से क्या लग रहा है कि हाँ हम तो, हम तो काम कर रहे हैं, हम एम्प्लॉयड हैं, हम अनएम्प्लॉयड नहीं हैं, हम तो काम कर रहे हैं। लेकिन असल में क्या है कि अगर वो तीन को मैं वहाँ से हटा भी दूँ ना तो भी कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा उनके काम पे, क्योंकि पाँच लोगों के लायक ही काम है। तो ऐसे लोग जो एक्स्ट्रा में हैं, बिल्कुल सरप्लस में हैं, बिना मर्जी के काम कर रहे हैं, तो जैसे कि एक गाड़ी है उसको ढकेलने के लिए दो लोगों की ज़रूरत है, लेकिन आ गए वहाँ पे दस लोग, एक एक उंगली लगा के ढकेल रहे हैं, तो जो दो लोग हैं ना वही सही से एम्प्लॉयड कहे जाएँगे। जो बचे हुए जो आठ लोग हैं वो डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट के शिकार हैं, उनके पास वो एम्प्लॉयमेंट है नहीं उनके मन मर्जी के, इसलिए वो ऐसी चीज़ें कर रहे हैं जिसमें वहाँ जिनकी ज़रूरत ही नहीं है। अब देखो ये वही लिखा हुआ है जो डिसगाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट क्या होता है, people appear to be employed, उनको लगता है कि वो एम्प्लॉयड हैं लेकिन वो होते नहीं हैं employed. Member engaged in agriculture, excess member होते हैं जो एग्रीकल्चर एक्टिविटीज़ में चले जाते हैं। अब थर्ड एम्प्लॉयमेंट, ये जो थी अनएम्प्लॉयमेंट, ये रूरल बेसिस पे होती है जहाँ पे खेती और किसानी से रिलेटेड होती है ज़्यादातर ज़्यादातर। और एक थर्ड होती है एक एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट, जो सबसे ज़्यादा जो लोगों में है कि आप एजुकेटेड हैं, आप वेज चाहते हैं, आप एक अपने जो क्वालिफिकेशन के आधार पे आप एक जॉब चाहते हैं, लेकिन बावजूद आपको जॉब नहीं मिल पा रही है, तो अगर आप तो आप एजुकेटेड अनएम्प्लॉयड कहलाएँगे। Many youth will matriculation, graduation and post graduation degrees are not able to find job. PhD किए हुए लोग चपरासी का फॉर्म भर रहे हैं, क्यों भर रहे हैं? क्योंकि वो एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट से ग्रसित हैं, एजुकेटेड अनएम्प्लॉयमेंट से वो सफ़र कर रहे हैं। नेक्स्ट लाइन पढ़ते हैं, a paradoxical man power situation is witnessed as surplus of man power in certain categories coexist with shortage of man power in others. ओ कितनी कठिन बात है। इसे एक सिंपल वे में समझते हैं। पैराडॉक्सियल मैन पावर क्या होता है, paradoxical, I am sorry, paradoxical man power क्या होता है। पैराडॉक्सिकल मैन पावर जो होता है वो इसका मतलब है कि जहाँ एक दो सेक्टर है, अगर किसी जगह पे अगर वैकेंसी निकली हुई है, अगर किसी को इंजीनियर्स चाहिए तो इस देश में इतने सारे इंजीनियर्स भरे हुए हैं कि इंजीनियर की पोस्ट तो भर जाती है लेकिन इंजीनियर बेचारे बाकी के बेरोजगार हो जाते हैं। लेकिन जो अदर हैंड पे देखा जाए तो हमें अच्छे डॉक्टर चाहिए, लेकिन अच्छे डॉक्टरों की इस देश में कमी है। और वहाँ पे अच्छे डॉक्टर ना मिलने से हम इंजीनियर को तो हम डॉक्टर की जगह भर्ती नहीं कर सकते। तो इस तरह से हो रहा है, जहाँ पर वैकेंसी नहीं चाहिए, जहाँ पे हमें एम्प्लॉयमेंट है, वहाँ पे इतने सारे लोग हैं, इतने सारे लोग हैं, और जहाँ पे जहाँ पर सही में ज़रूरत है, डॉक्टर्स की ज़रूरत है, हमें साइंटिस्ट की ज़रूरत है, वहाँ पे लोग हैं ही नहीं उस काबिलियत के बाद जो उस की योग्यता रखते हैं, उसे पैराडॉक्सिकल मैन पावर कहते हैं। पैराडॉक्सिकल मैन पावर से अल्टीमेटली आपका जो देश का मैन पावर है वो वेस्ट हो रहा है। बचे हुए इंजीनियर तो वेस्ट हो ही रहे हैं, जो डॉक्टर जो हैं वो भी उतने काबिल नहीं है कि उस पोस्ट पे आके काम कर सकते, वो तो आप ऑटोमेटिकली वेस्ट हो रहे हैं। There is a dearth of technical skill, dearth मतलब अपर्याप्त technical skill required for economic growth. आगे की देखते हैं, अनएम्प्लॉयमेंट, अनएम्प्लॉयमेंट लीड्स टू, एक minute, unemployment leads to wastage of manpower resource. People who, people who are an asset to economy turn into a liability. Liability. अब मान के चलो मेरे यहाँ पर एक, मुझे कहीं इस पर एक किलो सोना मिल गया, मुझे ज़मीन से पड़ा हुआ मुझे एक किलो सोना मिला, लेकिन मेरे पड़ोसियों को पता चल गया कि हाँ इसको एक किलो सोना मिला है, लेकिन मैं पूरे बाज़ार में घूम लिया कि सर मेरा एक किलो सोना खरीद लो, एक, एक किलो सोना खरीद लो, कोई खरीद नहीं पा रहा है। बहुत महँगी चीज़ है, वो बहुत बड़ा एसेट है मेरे लिए, लेकिन कोई खरीद ही नहीं रहा है। सुनार बोलते हैं नहीं नहीं हम नहीं खरीद सकते, लेकिन हमारे आसपास के लोगों को सबको पता चल गया है, अब उनकी नज़र मेरे सोने पे, तब मैं क्या करूँगा? अब मुझे अपने, जब भी मैं बाहर जाऊँगा तो मुझे सोने की चिंता रहेगी, तो मैं क्या करूँगा, एक चौकीदार बिठाऊंगा, उसको मैं दो या तीन हज़ार रुपये महीने का दूंगा, फिर उसको बोलूँगा कि आप इस अलमारी के पास बैठे रहना, किसी को आने मत देना, यहीं पे उसके, उसको सिक्योर करके रख। तो ये क्या हुआ, मैं जो सोना मेरे लिए एसेट होना चाहिए था, जो सोने से मुझे पैसा मिलना चाहिए था, जिस सोने से मेरे घर की फाइनेंशियल जो कंडीशन है ठीक होनी चाहिए थी, अब वो मेरे ऊपर लायबिलिटी है। मैं उस पर ऊपर तीन हज़ार रुपये पर मंथ के खर्चा कर रहा हूँ और वो तो बिक नहीं रहा है। तो इसी तरह से हो रहा है कि जो यूथ है इस देश का, उसे एम्प्लॉयमेंट नहीं मिल पा रहा है, तो वो एक एसेट बनने की जगह, एक फ़ायदेमंद फ़ायदा पहुंचाने की जगह वो उसी देश को नुकसान पहुंचा रहे हैं। तो ये कितनी एक गंभीर बात है। आगे देखते हैं, unemployment tends to increase economic overload. Economic overload मतलब जैसे अगर मैं अनएम्प्लॉयड हूँ, मेरे बड़े भाई को किसी तरह की एम्प्लॉयमेंट मिल गई है, तो मैं तो उसके ऊपर पूरा डिपेंड हो जाऊँगा। उसके ऊपर डिपेंड हो जाऊँगा तो फिर इससे क्या होगा कि वो मेरा भी खर्च देखेगा, वो अपना भी देखेगा, तो अल्टीमेटली क्या हुआ, उसका उसका भी लाइफ थोड़ी कम हो जाएगी। वो अपने शौक, उसको अच्छी शर्ट लेना है तो वो नहीं लेगा, कम पैसों के लेगा, तो उसकी लाइफस्टाइल का लाइफ स्टैंडर्ड भी कम होगा, वो मेरे, मैं उसके ऊपर लाइबिलिटी बन जाऊँगा। तो ऐसा भी हो रहा है। Hence the unemployment has detrimental, detrimental मतलब हानिकारक, detrimental impact on overall growth of an economy. Unemployment जितनी ज़्यादा रहेगी इकोनॉमी उतनी ही ख़राब होगी उस देश की। अब इंडिया के केस को थोड़ा डिस्कस कर लेते हैं। In in case of India statistically the unemployment rate is low. Unemployment rate low है, लेकिन क्या है यहाँ पे कि ऐसे ऐसे लोग हैं यहाँ पे अनएम्प्लॉयमेंट तो नहीं है, लेकिन देखा यह गया है कि पीएचडी वाले भी चपरासी की नौकरी कर रहे हैं और जो एक इंजीनियर वेल क्वालिफाइड जिसने चार लाख रुपए अपने इंजीनियरिंग में खर्चा किया, इंजीनियरिंग में खर्चा करने के बाद वो दस हज़ार की नौकरी कर रहा है। तो ये क्या है? वो ऐसा लग रहा है उनके पास जॉब थोप दी गई है। अगर हम आंकड़ों में देखें तो वो तो अनएम्प्लॉयड नहीं है, लेकिन क्या वो खुश है अंदर से, क्या वो सही में एक इंजीनियरिंग वाला वर्क कर रहा है? नहीं। तो दस हज़ार रुपये में इंजीनियरिंग की वो कर रहा है जॉब, तो वो एक प्रकार से अनएम्प्लॉयमेंट ही है, लेकिन दिखाने के लिए वो एम्प्लॉयड है। तो आगे ये देखा गया है कि जो डिपेंडेंस है एग्रीकल्चर पे वो पॉपुलेशन की कम हुई है, क्योंकि क्या हुआ है कि अब लोगों को समझ में आने लग गया कि इस इस लैंड पे हमें पाँच लोगों की ही ज़रूरत है, तो वहाँ पे आठ लोग क्यों काम कर रहे हैं? जो उनके तीन बच्चे हैं जो ज़बरदस्ती वहाँ पे काम कर रहे हैं, जो डिसगाइज्ड एम्प्लॉयमेंट के पार्ट हैं। डिसगाइज्ड एम्प्लॉयमेंट मतलब एक जगह पर अगर पाँच लोगों का काम है, ज़बरदस्ती वहाँ पे आठ लोगों को घुसा दिया जाए, तो ऐसे लोगों को फिर वो मोटिवेट, घर वाले कह रहे हैं कि आप जाओ शहर में जाओ मजदूरी करो, तो वो माइग्रेट करने पे मजबूर हो रहे हैं, शहरों में जाके मजदूरी कर रहे हैं, सेकेंडरी और टर्सरी सेक्टर में जा रहे हैं। सेकेंडरी सेक्टर क्या होता है? मैन्युफैक्चरिंग होता है। टर्सरी सेक्टर क्या होता है? किसी भी तरह का ट्रेड होता है। मैन ट्रेड के बाद हेल्थ, ये सब एजुकेशन, इसमें जा रहे हैं। अब इसके बाद एक स्टोरी है, स्टोरी को पढ़ लेना बहुत ईजी है, कुछ भी नहीं है। एक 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 गांव की एक एक परिवार ने अपने बच्चे को पढ़ाया तो वो बहुत अच्छे से उनने वापस आके खेती में बहुत अच्छा अच्छा किया, एग्रीकल्चर इंजीनियरिंग करवाई उसे, तो और लोग भी मोटिवेट हुए। बस यही सब दिया हुआ है इसमें। अब आगे देखते हैं, आगे है समरी। तो ठीक है, समरी यहाँ तक हमने लगभग पढ़ लिया, एक्सरसाइजेज सारे कर लेना। तो हम इस चैप्टर को कंक्लूड करते हैं। चैप्टर नंबर टू था ये, पीपल एज अ रिसोर्स। इसे हम ऐसे कंक्लूड करेंगे कि एक पॉपुलेशन को आपको अगर इस्तेमाल करना है, पॉपुलेशन को अगर आपको अपना एसेट बनाना है, तो सबसे ज़्यादा ज़रूरी है कि उस वहाँ उसको एक अच्छी हेल्थ दो, एक अच्छा एजुकेशन का एनवायरनमेंट दो, तभी जाके वो एक अच्छे आपके लिए एसेट बन पाएगा, आपके लिए इकोनॉमिक ग्रो कर पाएगा। इंडिया भी हालांकि इस क्षेत्र में प्रयास कर रहा है। डॉक्टर श्री भीमराव अंबेडकर जी ने कहा था कि एजुकेशन जो है वो ऐसी शेरनी का दूध है जिसे वो अगर कोई पी लेगा तो दहाड़े बिना नहीं रह सकता। कितनी अच्छी बात उस समय के लोग किया करते थे। तो आज फिर ये नीड है कि हमारा जो हेल्थ सिस्टम है वो भी धीरे धीरे बढ़ रहा है, लेकिन अभी भी आज हमारे यहाँ ऐसी स्थिति है कि डॉक्टर्स कम हैं, मरीज़ ज़्यादा हैं और यूनिवर्सिटीज़ कम हैं और स्टूडेंट्स किस जिस ग्रोथ रेट से बढ़ रहे हैं, स्टूडेंट की ग्रोथ रेट जो है उस रेट से यूनिवर्सिटीज़ और कॉलेजेस नहीं बढ़ रहे हैं। और कॉलेजेस यूनिवर्सिटी को अब हमें क्वांटिटी पे के साथ साथ क्वालिटी पे भी ध्यान देना होगा। जितनी मॉडर्न जो जितने भी मॉडर्न तकनीकें हैं, मॉडर्न टेक्नोलॉजी है, उस हिसाब से हमें उन्हें पढ़ाना होगा।
तभी ये मैच हो पाएगा कि जो जिस हिसाब से स्टूडेंट बढ़ रहे हैं, जिस हिसाब से पेशेंट बढ़ रहे हैं, उस हिसाब से ही हमें अपना देश को ग्रो करना पड़ेगा, तभी जाके जो पॉपुलेशन है उसकी हेल्थ और एजुकेशन मेंटेन हो पाएगा। और जब हेल्थ और एजुकेशन मेंटेन हो पाएगा तब जाके वो इस देश के लिए एक एसेट बनेंगे। और जब इस देश के लिए इस देश की पॉपुलेशन एसेट बन जाएगी, उस दिन इस देश को तरक्की करने से कोई नहीं रोक सकता। उस दिन हमारे देश की इकोनॉमी भी बढ़ेगी और हम इंडिया एक अगला सुपर पावर भी बनेगा, ज़रूर बनेगा। लेकिन ज़रूरत है कि हमें अपने पॉपुलेशन को इस देश के प्रति ज़िम्मेदार बनाने की। Thank you so much.